Hello guys, design show teacher में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर Anukool कुमार और आज आपके लिए एक और कमाल की वीडियो लेकर आया हूं जिसमें यहां पर कुछ इस तरीके का Cotton Material बनाने वाला हूं मैं एंड काफी सारी स्ट्रैटेजीज इसमें मैं एडवांस यूज करने वाला हूं जिससे आप कुछ नया सीख पाएंगे। वेल, अगर आपको ये पहले से मटेरियल बनाना आता है तो एक बार कमेंट जरूर करना और अगर आपको नहीं आता तो जरूर चैनल सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को तो दबाना ही है, बट उसके साथ साथ वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपके लिए सच में ये जेन्युइनली ये टॉपिक नया है। तो गाइस यहाँ पर चलिए स्टार्ट करते हैं इस कमाल की टॉपिक पे। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने बैक साइड पे एक स्फीयर बना रखा है, राइट। और यहाँ पर अब मैं नॉर्मली फर को अप्लाई करने जा रहा हूं, बट पॉइंट तो वही है ना कि हमें यहाँ पर क्या-क्या मटेरियल्स इसमें, मतलब क्या-क्या सेटिंग्स लगानी है, राइट। तो यहाँ पर मैं रेंडर रीजन डाल देता हूं जिससे कि मैं आ, सिर्फ उतने पर्टिकुलर एरिया को ही रेंडर कर पाऊं, ठीक है। और यहाँ पर मैं रेंडर को कर देता हूं स्टार्ट because मैंने नॉर्मल सा फर अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अभी का जो हमारा इंपैक्ट है गाइस वो कुछ इस तरीके का देखने को हमें मिल रहा है, राइट। बिल्कुल भी कॉटन वाली फीलिंग नहीं है। करना क्या क्या है अच्छे से समझेंगे, है ना। सबसे पहले यहां पर आपको लेंथ के ऊपर ध्यान देना होगा। काउंट एरिया से पहले भी आपके पास लेंथ है, आप यहां पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको इंक्रीज कर लेंगे। देन यहां पर क्या है कि आपको थिकनेस छेड़नी होगी, है ना। अब क्योंकि जो हमारा कॉटन होता है वो बहुत ही ज्यादा कैसा होता है, एकदम पतला रेशे की तरह, राइट। तो यहां पर अब आपको थिकनेस कर देना होगा 0.01 की तरह। अब यहां पर आप देखो तो अब आपको यहां पर छेड़ना होगा अपना काउंट एरिया। तो समझ में आया कि काउंट एरिया किस वक्त पर हमें छेड़ना होता है। चलिए अब काउंट एरिया को हम पहले ट्राई करते हैं 15। ओके, मुझे लगता है कि ये और मुझे इसमें फर चाहिए, right. So what we should have to do, just simply we can increase that particular value towards 20, then we can see like अभी फर पहले से ज्यादा है। आपको आइडिया लग रहा होगा, है ना, हल्का हल्का आइडिया लग जाता है देखने से, है ना। चलिए अब यहाँ पर थोड़ा सा कुछ और एडवांस करते हैं, उसके लिए मैं यहाँ पर रेंडर को स्टॉप कर देता हूं। यहाँ पर आपके पास लेंथ है ना, लेंथ के अंदर मैंने 3 डाला। अब ना क्या होता है कॉटन के अंदर इक्वल लेंथ तो होती नहीं है, रैंडम हो सकता है वो, है ना। तो रैंडम लेंथ के लिए क्या करना है, यहाँ पर टेक्सचर स्लॉट में जाएंगे और यहाँ पर आपको लेना होगा नॉइज भी। गाइज अगर वीडियो पसंद आ रही है लाइक जरूर करें और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक यानी कि कमेंट जरूर करें, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूं फिलहाल के लिए नॉइज बी एंड इसके कलर को मैं कुछ ऐसा यहाँ पर चेंज कर देता हूं एंड यहाँ पर अराउंड ओके 234 के अराउंड कर लेते हैं इसको, बिकॉज मैं यहाँ पर ना डिफरेंस क्रिएट करने जा रहा हूं इसके अंदर, ठीक है। कुछ ये व्हाइट, और मैंने क्यों आपको कलर कोड दिखाया ताकि आपके पास भी सेम यहाँ पर इंपैक्ट आ पाए। और यहाँ पर 241 के अराउंड ले लेंगे हम, ओके 241, 241 एंड 241, ठीक है। लेने के बाद अब आप कहोगे तो प्योर व्हाइट काइंड ऑफ हो गया, तो यहाँ पर देखिए आपके पास ये रेगुलर है, यहाँ पर मैं फ्रैक्टल ले लूंगा, है ना। फ्रैक्टल लेने के बाद यहाँ पे इटरेशन वैल्यू है, इसको मैं यहाँ पर 10 डाल देता हूँ, ठीक है। 10 डालने के बाद फेज को हम जीरो रहने देंगे। यहाँ पर लेवल है, लेवल की वजह से ही हमारा वो ब्लैक और व्हाइट के अंदर डिफरेंस हो पाएगा। कॉटन के केस में आप सेम डाल सकते हो, और प्लस पॉइंट ये है कि आपको मैं पॉइंट्स भी क्लियर करवा रहा हूँ, ठीक है ना। और ज्यादा एडवांस है सीखना आपको VRay को, ये तो बस एक छोटा सा डेमो आप देख रहे हो। लेक्चर अगर आप ज्वाइन करोगे ना, Premium Classes, इतनी, इतना कुछ आप सीखने को मिलेगा ना, आप सोच नहीं पाएंगे, है ना। सो यस, अगर आपको एक्सपर्ट बनना है तो नीचे सारी, सारी डिटेल दे रखी है मैंने, आप जो है मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो WhatsApp पे। वेल, ये मैंने सेटिंग्स दे दी हैं। अब यहाँ पर अगेन चलते हैं, रेंडर पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अभी आप देखोगे ना तो यहाँ पर वो एक रैंडम आएगा, वो टेस्ट आएगा, बट वो रैंडम वाला देखिए यहाँ से पता लग रहा होगा किस तरीके से रैंडम हो रहा है। बट अभी क्या है, हमने लेंथ थिकनेस ये सब तो दे दिया, ये सब ठीक है। अब यहाँ पर ना क्या होता है कि आपकी कॉटन के अंदर ना करली वाली प्रॉपर्टी होती है, होती है ना, करली होता है वो। तो यहाँ पर मैं करली पे आऊंगा, कर्ल पे आऊंगा, इसको ऑन करूंगा, देन यहाँ पर कर्ल का रेडियस है, बहुत ज्यादा मत देना, अदरवाइज यहाँ पर मतलब काइंड ऑफ बहुत अलग अलग रेडियस बन रहे होंगे जगह जगह पर, है ना, बहुत बड़े हो जाएंगे आपके फर। सो यहाँ पर मैं वैल्यू को बहुत प्रिसाइज वे में डालता हूँ, लाइक 2 मैंने डाल दिया, देखिए कर्ल बड़े हो गए ना आपके, यहाँ पर लेंथ डिटरमाइन नहीं कर रहा, आपके रेडियस चल रही है ना, कितने का रेडियस बना है। देन यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ कर्ल्स आप कितना चाहते हो, तो यहाँ पर मैं अराउंड 3 डाल देता हूँ। अब गाइज यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, रेंडर को स्टॉप, बिकॉज मेरी ऑलमोस्ट सेटिंग हो गई है और यहाँ पर आइडिया लग रहा है हल्का हल्का, बट एक बार फाइनल टच भी देख लेते हैं ना। तो यहाँ पर फटाफट से मैं इंटरएक्टिविटी को ऑफ करता हूँ, एक लो क्वालिटी में रेंडर फटाफट से ले लेते हैं, ठीक है। इवन लो क्वालिटी से अच्छा है हम मीडियम में ही ले लें, ठीक है। मीडियम पे मैं यहाँ पर प्रोग्रेसिव ऑन करके जो भी डिफॉल्ट सेटिंग है उसके साथ मैं रेंडर पर क्लिक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि डिफरेंस किस तरीके का आया है। वेल अगेन वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक यानी कि कमेंट जरूर करें, प्लस अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जो भी आपके दोस्त हैं इंटीरियर डिजाइनर, आर्किटेक्ट, ये सब। और कोई भी आपकी रिक्वेस्ट है वो भी आप कमेंट जरूर करें ताकि हम उसके ऊपर भी अच्छे से वर्क करके आपके पास कुछ मैं नया कंटेंट दे पाऊं, है ना।
2,000 years later.
सो गाइस, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो कॉटन का यहाँ पर इंपैक्ट है वो किस तरीके से है, और यहाँ पर आप एक बार खुद से ट्राई करके कमेंट जरूर करना कि आपको ये कैसा लगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर मैं सिनेमेटिक काइंड ऑफ एक लुक दिखा देता हूँ इसका कॉटन का। गाइस यहाँ पर देख सकते हो आप, राइट। वेल अगर आपको ये वीडियो सच में जेन्युइनली पसंद आई तो यार एक बार कमेंट जरूर करना, वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। सो तब तक के लिए चलते हैं, thank you for watching this कमाल की वीडियो, गुड बाय।